हे बच्चा बाड़ी, कैसे हैं आप सभी? Hare Krishna to each and every member who are present here. So term first board examination हो जाते हैं ओवर, तो अब टर्म सेकंड के सिलेबस को स्टार्ट करना है। क्या सिलेबस रहेगा Class 10 Science के लिए, ये सारी बातें आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। रीजन है कुछ चैप्टर्स में यहाँ पर यार सीबीएसई का रिडक्शन है, तो वहाँ पर कौन-कौन से इंटेक्स क्वेश्चन, कौन-कौन से एक्सरसाइज क्वेश्चन करने हैं, और साथ में जो NCERT exemplar most important book है वहाँ पर कौन-कौन से क्वेश्चंस आप सभी करने हैं, इसको आज हम डिटेल पे समझेंगे। उससे पहले मैं कुछ बातें करता हूं जो सीबीएसई के अपडेट से आप सभी के लिए जरूरी है, और अगर आपको वो अपडेट पता है तो स्किप कर देना, आप डायरेक्टली सिलेबस में आ जाना। और मैं चाहता हूं कि यहां पर ना आप एनसीईआरटी और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर की बुक लेके बैठना, हर एक चीज प्लीज टिक करते चलना, बार बार सिलेबस का लेक्चर नहीं देखना है। एक बार आज मार्क कर लो, उसके बाद फिर अपने ये जितने चैप्टर्स हैं उनको भी स्टार्ट जल्दी से कर लेंगे। परफेक्ट ना? चलो क्या यार देखो आपको याद होगा, आ, यस, तो सीबीएसई का टर्म फर्स्ट हो चुका है। अब टर्म सेकंड का जो एग्जामिनेशन है, मतलब ईयर एंड का जो एग्जामिनेशन कैसा रहेगा, ये कब होने जा रहा है, ये डिस्कस करते हैं सीबीएसई के अपडेट से। सीबीएसई ने जो अपना सर्कुलर इशू किया था वह साफ साफ मेंशन है कि आपका यस टर्म सेकंड जो होगा मार्च से अप्रैल के बीच में कंडक्ट होगा। टर्म फर्स्ट कहा था नवंबर से दिसंबर के बीच में, वो हो चुका है। अब जो टर्म सेकंड अगर सब कुछ ठीक रहा तो मार्च से अप्रैल के बीच में यहां पर होगा। परफेक्ट ना? आपका जो एग्जाम जो अभी 90 मिनट्स का था वो आपका हो जाता है कितने का, 2 आवर्स, it means 120 minutes है। क्या एमसीक्यूज रहेंगे सर? देखते हैं यार। सीबीएसई कहता है कि अब यहां पर क्या होगा, डिफरेंट फॉर्मेट्स में यस एग्जाम को कंडक्ट कराया जाएगा। मतलब आ, कुछ ऐसा मान लो कि जो आप पहले एग्जाम दिया करते थे, मतलब वहां पर केस बेस होगा, सिचुएशन बेस होगा, ओपन एंडेड शॉर्ट आंसर या फिर लॉन्ग आंसर टाइप होंगे। ओपन एंडेड क्या होते हैं, जहां पर आपका आंसर यस नो नहीं होता, आपको अपने आंसर को एक्सप्लेन करना होता है। It means जो आप पहले पैटर्न में एग्जाम दिया करते थे। परफेक्ट ना? और, और, और मान लिया जाए कि अगर कि यहां पर आ, जो है सीबीएसई टर्म सेकंड का एग्जामिनेशन ऐसे कंडक्ट नहीं करा पाती है, तो जैसे टर्म फर्स्ट करवाया गया है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस 90 मिनट्स, तो वैसे ही करवाया जाएगा। परफेक्ट ना? और यहां पर आपके पास कहीं ना कहीं 50 परसेंटेज जो मार्क्स है वो टर्म सेकंड के, क्योंकि टर्म फर्स्ट हो चुका है 50 मार्क्स, और ये आपका 50 मार्क्स तो 50 प्लस में 50 हो जाता है आपका 100 मार्क्स है। तो अब ये जो सिलेबस है जहां पर 50% सिलेबस को डिस्कस किया जाएगा, उस सिलेबस को हम डिस्कस करते हैं। और साथ में कोई भी डाउट रहता है कि सर टर्म फर्स्ट में क्या, टर्म सेकंड में क्या, कोई भी डाउट आपके पास है बच्चा सिलेबस के रिगार्डिंग हो, तो आप हमसे Telegram group पर कांटेक्ट कर सकते हैं। Link is in the description, जाके GYAANI KEEDA का जो Class 10 का ग्रुप है ज्वाइन कर लेना। अब सीधा आ जाओ यार, ये कुछ आपके सिचुएशन से, इसको एक बार देख लेना कि अगर सीबीएसई ने कुछ ए बी सी डी कुछ केस कहा था वह जरूरी नहीं है, लेकिन एक बार आप इसको रीड कर लेना। कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझसे टेलीग्राम जरूर कनेक्ट करना। अब यस, तो अब देखते हैं क्या ब्लूप्रिंट रहने वाला है, कौन कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। तो यहाँ पर टर्म फर्स्ट हो चुका है, तो टर्म फर्स्ट में कोई ध्यान नहीं देगा। अब सब आ जाओ टर्म सेकंड पर। परफेक्ट ना? तो यहाँ पर कौन कौन से यूनिट्स हैं? यस, ये रहा unit first, second, fourth and fifth है।
और यहाँ पर कौन कौन से चैप्टर इसके अंदर आ जाते हैं वो हम देखने वाले हैं, और चैप्टर्स के अंदर भी क्या सब टॉपिक्स हैं उसको भी हम देखने वाले हैं। ये जो स्टार्टिंग के जो यूनिट है ये आपका 10 मार्क्स कवर करेगा। यहाँ पर केमिस्ट्री का जो चैप्टर 4 है और चैप्टर 5 कवर किया जाएगा। और ये वर्ल्ड ऑफ लिविंग बायोलॉजी है, यहाँ पर चैप्टर 8 और 9 है जो कि आपको 13 मार्क्स देंगे। उसके बाद बात करते हैं फिजिक्स की, जहां पर चैप्टर 12 इलेक्ट्रिसिटी और चैप्टर 13 मैग्नेटिज्म, वहां से 12 मार्क्स होगा। और लास्ट में एक सिंगल सा चैप्टर बहुत ही छोटा सा है, चैप्टर 15 है, और वहां से 5 मार्क्स का होगा। तो अगर सबको आप, अ, जोड़ देते हो तो आपका नेट हो जाता कितना, 40 मार्क्स है। 40 मार्क्स का एग्जाम होगा और 10 मार्क्स का इंटरनल असेसमेंट। मतलब ऐसा ना कि फर्स्ट में क्या हुआ था 40 प्लस में 10, देन क्या होगा यहाँ पर 40 प्लस में 10, और सबको आप टोटल कर देते हो तो कितना हो जाएगा, हाँ जी 100 मार्क्स। परफेक्ट ना, आ चुके हैं। अब यहाँ पर यस जो आपका इंटरनल असेसमेंट है कुछ नहीं है, देखो यहाँ पर आपको, अ, कंफ्यूजन हो सकती है। पीरियोडिक असेसमेंट सेम ऐसा ही है जो आपने टर्म फर्स्ट में आपके स्कूल में हुआ होगा, तो यहां से आपको 10 मार्क्स मिलेंगे। और एक पर्सनल सजेशन है, स्कूल के टीचर से बातचीत बना के रखना, उनसे बहस मत करना, ये 10 में से आप 10 स्कोर कर जाओगे। अब बात करते हैं चैप्टर वाइज। यस, सबसे पहला जो आपका, अ, एनसीईआरटी बुक, ये अपने हाथ में लेके बैठो, ये वाली जो एनसीईआरटी बुक है ये वाली परफेक्ट ना, ये यहाँ पर जो है केमिस्ट्री का चैप्टर 4, केमिस्ट्री का चैप्टर 4 है, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, बहुत ही छोटा चैप्टर हो जाता है, रिडक्शन के बाद है, आ, नोट कर लिया जाए, यहाँ पर रिडक्शन देखने को मिला हुआ है। देन आपका आता है chapter 5 periodic classification of elements है, यहां पर कोई भी रिडक्शन नहीं है, पूरे ही चैप्टर को डिस्कस करना है, पूरे ही चैप्टर के इंडेक्स और एक्सरसाइज क्वेश्चन करने हैं, चाहे वो एनसीईआरटी हो चाहे वो आपके एनसीईआरटी एग्जाम्पल हो। अब जिसमें रिडक्शन है उसको देखते हैं। आपका जो chapter 4 carbon and its compounds है, वहां पर एक सब टॉपिक है 4 पॉइंट, आप एनसीईआरटी में देखना 4.2.4 है, ये पेज नंबर है 66 से 67 आपका। ये लास्ट टॉपिक है होमोलोगस सीरीज है, सिर्फ होमोलोगस सीरीज का जो टॉपिक है 66 से 67 तक, वहीं तक पढ़ना है चैप्टर 4 में। इसके अलावा उस चैप्टर में और बात आपको नहीं देखनी है। अब एक काम करते हैं, आ, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये यहाँ पर है क्या कि आपके दो बुक्स हैं, एक एनसीईआरटी और एक एनसीईआरटी एग्जाम्पलर है। तो एनसीईआरटी में कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं, मैं बात करूं आपके एक्सरसाइज के चैप्टर 4 के जो कार्बन एंड कंपाउंड है, एक्सरसाइज में क्वेश्चन 1 एट कर लो, क्वेश्चन 1 करना है, सेकंड करना है, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ है। और जो आपके इंटेक्स क्वेश्चन है वो बहुत सारे पेज में है, पेज नंबर 61 में जो है 1 और 2 है, पेज नंबर 68 में 1 2 3 करना है, ये सिर्फ आपका एनसीईआरटी से है। अब बात करते हैं एनसीईआरटी एग्जाम्पलर। आपके पास अगर एनसीईआरटी एग्जाम्पलर की बुक नहीं है, पीडीएफ में अटैच कर दूंगा डिस्क्रिप्शन पे या फिर telegram group में, आप जाके ज्वाइन कर लेना। परफेक्ट ना। तो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में कौन कौन से क्वेश्चंस करने हैं ये मैंने यहाँ पर मार्क कर दी है, इसको आप टिक कर लेना और ये अभी कर लेना, बार बार वीडियो नहीं देखना, आप अभी कर लो, उसके बाद फिर हम टर्म सेकंड के सिलेबस को भी स्टार्ट कर देंगे। और बच्चा मैं इसको ना एक वर्ड फाइल में अटैच कर दूंगा ताकि आप उसका प्रिंट आउट लेके अपने एक फाइल के फ्रंट पेज में लगा लेना, ताकि आपको पता हो कौन कौन से क्वेश्चन आपको करने हैं, क्योंकि ये पूरा लगभग 2 से 3 महीने चलने वाला है। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। अब आपके पास बायोलॉजी है, बायोलॉजी में दो चैप्टर्स हैं, मेन कौन कौन से हैं, चैप्टर नंबर 8।
How do organism reproduce है, कोई रिडक्शन देखने को नहीं मिलता। लेकिन उसी के जो नेक्स्ट चैप्टर है चैप्टर 9 हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन, यहाँ बड़ा पार्ट डिलीट कर दिया गया जो कि बोरिंग भी था थोड़ा सा यार। यस, इवोल्यूशन पार्ट, ये जो पार्ट है पूरा ही डिलीट है, तो लिख लो यहाँ पर आर मतलब रिडक्शन देखने को मिल रहा है। और आपका जो एनसीईआरटी खोल लेना, वहां पर टॉपिक है 9.2.4 सेक्स डिटर्मिनेशन, यहां तक पढ़ना है, ये टॉपिक भी पढ़ना है और ये है पेज नंबर 146 है। इसके आगे के जो टॉपिक्स हैं वो आपको इस चैप्टर में डिस्कस नहीं करने हैं। अब एक काम करें, एनसीईआरटी और एनसीईआरटी एग्जाम्पल में कौन-कौन से क्वेश्चन करने हैं वो देख लेते हैं। आ जाओ फिर से एक बार और, बार-बार कह रहा हूं मैं, कोई भी डाउट रहता है मैं आपके साथ हूं यार, आप बस telegram group को ज्वाइन कर लेना। Yes, now we have the chapter 9। Exercise में कौन-कौन से क्वेश्चन करने हैं, क्वेश्चन फर्स्ट करना है, सेकंड करना है, थर्ड करना है, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ है। और इंटेक्स्ट क्वेश्चन पे पेज नंबर 143 1 और फर्स्ट और सेकंड, पेज नंबर 147 में आपका first, second, third and fourth करना है। और ये इंपॉर्टेंट है यार, एनसीईआरटी एग्जाम्पल सारे क्वेश्चन मार्क कर दिए हैं। और ध्यान देना यहाँ पर अभी तक आप सिर्फ ऑब्जेक्टिव से डील कर रहे थे, अब सब्जेक्टिव से भी डील करना पड़ेगा। अब फुल्ली तैयार हो जाओ, परफेक्ट ना। चलो क्या है, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं आ जाऊं पोस्ट में। चलो क्या, yes, now we have the next unit here जहां फिजिक्स कवर करेंगे। चैप्टर नंबर 12 इलेक्ट्रिसिटी, कोई इसमें रिडक्शन देखने को नहीं मिलता है। Chapter 13 magnetic effects of current है, यस यहां पर रिडक्शन है, ज्यादा पार्ट तो नहीं कहेंगे लेकिन है। और देख लो एनसीईआरटी में टॉपिक है 13.5 इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है, ये आपको पूरा पढ़ना है। ये जो 223 से 235 पेज ना, I think ये, आ, 233 है, वन सिटी है, टू थ-, यस, टू थर्टी थ्री है, टू थर्टी थ्री से 235 में आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है, वो पूरा पढ़ना है। उसके आगे के जो टॉपिक्स हैं वो आपको नहीं पढ़ने हैं। अब सेम वही कहानी है, जहां जहां रिडक्शन है वो मार्क कर लो। Chapter 13 magnetic effect of electric current में एक्सरसाइज में सिर्फ first, second, third, fourth, fifth और सिक्स करना है। इंटेक्स में आपका पेज नंबर, अ, 224 में इतना, 228 में इतने इतने क्वेश्चंस हैं, 229 ये रहा, स्क्रीनशॉट ले लो, 231 ये रहा, 233 ये रहे और 236 में क्वेश्चन नंबर आपका फर्स्ट ही करना है। और एनसीईआरटी एग्जाम्पल की बात की जाए तो जितने क्वेश्चंस हैं मैंने यहाँ मार्क कर दिए, आप प्यारा सा स्क्रीनशॉट ले लो वन मोर टाइम, यस, और इसको सेव करके रखना, परफेक्ट ना। अब बात करते हैं लास्ट चैप्टर की जो कि आपके पास है चैप्टर नंबर 15 our environment, और ये पूरा ही का पूरा ही आ रहा है, इसमें कोई भी रिडक्शन नहीं है, इसलिए तो देखा जाए तो आपका कौन कौन से चैप्टर में रिडक्शन है। चैप्टर 13 हो गया एंड यस आपका चैप्टर नंबर 9 हो गया और चैप्टर नंबर यस 4, इसमें ही रिडक्शन है, अब बाकी पार्ट में नहीं है, बाकी पूरे आपको चैप्टर्स को पढ़ना है। चलेगा, चलो क्या अब बात करते हैं, यहाँ पर एक छोटी सी बात और है। आ, यस, आपके पास जो है इंटरनल असेसमेंट के टाइम पे चैप्टर 16 से कुछ टॉपिक्स कवर किए जा सकते हैं, लेकिन यहां से क्वेश्चंस आपके जो एग्जामिनेशन होगा वहां पर कंडक्ट नहीं किए जाएंगे। तो बस ये इंटरनल असेसमेंट मतलब कुछ प्रोजेक्ट हो गया, कुछ यहां से वाइवा हो गया, यहां से लिया जा सकता है, लेकिन कंपलसरी नहीं है। चलो क्या लिया, ओनली फॉर इंटरनल असेसमेंट है। देखा है तो नहीं होता, लेकिन किसी, किसी के स्कूल में आपका अगर ले भी लीजिए कोई दिक्कत नहीं ना, आज बेटा, ठीक है, परफेक्ट ना। अब बात करते हैं प्रैक्टिकल्स की। तो प्रैक्टिकल्स में कौन कौन से, सिर्फ दो ही प्रैक्टिकल्स देखने को मिलते हैं, एक फर्स्ट ये रहा, सेकंड ये रहा। प्रैक्टिकल से बहुत दिक्कतें आती है क्योंकि स्कूल से कहा जाता है कि आप अपने प्रैक्टिकल फाइल में ये दोनों प्रैक्टिकल को नोट कर लिया जाए। तो मैं बार बार कह रहा हूँ यार, join the Telegram group for the practical theory. मैं कंप्लीटली जो भी थ्योरी है उसकी PDF को अटैच कर दूंगा टेलीग्राम पर, और साथ में आ, कुछ टाइम बाद मैं डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूंगा, इसीलिए आप जाके अभी telegram group को ज्वाइन कर लो। परफेक्ट, सिर्फ दो ही प्रैक्टिकल्स और don't worry, मैं इससे कंप्लीटली कैसे क्वेश्चंस आएंगे, क्या वाई पूछे जा सकते हैं, वो सारी बातें भी डिस्कस कर दूंगा gyaani keeda के प्लेटफॉर्म पे। Don't hit to don't forget to hit the like button and the subscribe button. Okay, चलो चलो क्या बुक्स की बात की जाए, बहुत परेशान होते हैं कि एस चांद करे, लक्ष्मी करे, सब कुछ कर सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मस्ट है पहले आप ये कर लो, उसके बाद कोई से भी कर लो, फिर बोलो ये कर लिया जाए, फिर कोई से बुक कर लो, कोई दिक्कत नहीं आपका। यस आपके पास है, यस Class 10 Science NCERT जो आपके पास होगी, एनसीईआरटी एग्जाम्पल अगर नहीं भी है कोई दिक्कत नहीं है, PDF आपको मिल जाएगी, फ्री ऑफ कॉस्ट है। यस, और ये है लैबोरेटरी साइंस, यहां से ना बहुत सारे क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं, इसीलिए जो आपकी ये जो दो प्रैक्टिकल्स हैं इसको ध्यान से करना है। परफेक्ट ना, स्कूल में कराया जाएगा तो अच्छी बात है, अगर नहीं कराते हैं तो कोई बात नहीं, gyaani keeda आपके साथ है, ये कंप्लीटली हम यहाँ पर कराएंगे। तो ये आपके पास कंप्लीट सिलेबस है। इसके अलावा भी कोई डाउट हो जाता है आपके पास तो आप सब जो है ज्वाइन कर लो gyaani keeda को telegram group में और सारे डाउट सब रिजॉल्व कराते चलो। तो हमने कंप्लीट डिस्कस किया सिलेबस को। तो अब यहां से कंक्लूजन क्या है, कंक्लूजन ये है, I know यार बहुत सारे बच्चों का ना कुछ इंग्लिश का एग्जाम खराब गया है। देखो सिंपल सी अगर बात बोलूं तो मैं सबका ही गया है, ऐसा नहीं किसी एक है, सबका ही लगभग आपका गया है टफ, तो इसलिए सीबीएसई देख लेगी, वो काम सीबीएसई का है। अगर आप परेशान होंगे और टर्म सेकंड का मतलब परेशान नहीं होना है, अब जो हो गया हो गया, अब सबके लिए वही था। अब क्या सीख सकते हैं, इस ये सीख सकते हैं कि आपका इंग्लिश के एग्जामिनेशन पे आप क्या करो, अभी से ना अनसीन पैसेज को करना सॉल्व करो, ताकि आपको ना लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग हो जाए। परफेक्ट, ज्यादा नहीं बोलेंगे, बाकी अगर कोई डाउट रहता है इसके अलावा बताना मुझे, छोटी सी मैं अलग से वीडियो बना लूंगा। तो ये था कंप्लीट सिलेबस आपका Class 10 Science का। मैं चाहता हूं कि अभी सब बच्चे जितने क्वेश्चन है इसको मार्क कर लो, बार बार सिलेबस नहीं देखना है। परफेक्ट ना, ओके ओके ओके, और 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 मैथ्स के लिए क्या होगा और बाकी सब्जेक्ट्स के लिए होगा। मैथ्स के लिए आपको एक छोटी सी मैं अपडेट देना चाहता हूँ यार कि मैथ्स का सिलेबस टर्म सेकंड के लिए दीपक सर स्टार्ट कर रहे हैं, कहां पर, Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। दीपक सर डेली लाइव क्लास कर रहे होंगे Unacademy के प्लेटफॉर्म पे, और ये फ्री ऑफ कॉस्ट आप सभी के लिए, यस फ्री ऑफ कॉस्ट है आप सभी के लिए। टाइमिंग क्या होती है सर क्लास की? टाइमिंग होती है 5 पीएम से, एग्जैक्टली यार 5 पीएम से 6 पीएम दीपक सर की डेली लाइव क्लास चलती है Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। लिंक आपका डिस्क्रिप्शन पे, आपको करना कुछ नहीं है, आप जाके सब बच्चे दीपक सर को Unacademy के प्लेटफॉर्म फॉलो कर लो। कैसे करना है देख लो, आपके पास प्ले स्टोर है, आप सर्च करो Unacademy लर्निंग ऐप, मिल जाएगा, इसको इंस्टॉल कर लेना।
उसके बाद क्या करना है, उसके बाद वहां पर अपने मोबाइल में डाल दो, रजिस्टर कर लो और साथ में उसके बाद जैसे ही करोगे तो वहां पर आपसे कैटेगरी पूछेगा, कैटेगरी है cbse class 10 कर लोगे। उसके बाद क्या होगा, वह सारी क्लासेस आपके लिए आ जाएंगी। करना यह है कि यहाँ पर मैथ्स के अलावा भी और बहुत सारी क्लासेस जो आपके लिए सब फ्री ऑफ कॉस्ट है। बस जब आप क्लास में एंटर करेंगे तो वो आपसे मांग करेगा referral code के, तो वहां पर आपको इस्तेमाल करना है, हम gyaani keeda family के हैं, यस GYAANI10 referral code का इस्तेमाल करना है। और इससे क्या होगा, सारी क्लास आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट वहां पर अनलॉक हो जाती हैं। इसके साथ साथ और भी फीचर्स मिल जाते हैं आपको, जैसे आज का डाउट फीचर, वहां पर आप अपने जो भी डाउट्स हैं वो आपको, आ, उसकी पिक्चर लेके अटैच कर लो और उस डाउट को रिजॉल्व करवा सकते हो Unacademy के प्लेटफॉर्म पे परफेक्ट तरीके से। तो, uh, don't forget to, uh, join DEEPAK Sir on the platform of Unacademy. Class चलती है 5 पीएम से 6 पीएम और वहां पर ध्यान देना referral code कौन सा इस्तेमाल करना बच्चा, GYAANI10 चलेगा। हाँ जी सर, तो ये था कंप्लीट सिलेबस, डिस्कस किया हमने। तो अब जल्दी से स्टार्ट करेंगे इसको। और वैसे लास्ट ईयर हमने ये चैप्टर सारे कर लिए हैं, तो अगर आपको स्टडी आज से ही करनी है तो आप पुराने लेक्चर को देख सकते हो। अ, इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर तो हमने वन शॉट में कर लिया है, तो इस तरीके चलने वाला है। 40 प्लस 10 है, 40 मार्क्स को ग्रैब करेंगे। बने रहो gyaani keeda प्लेटफॉर्म के साथ। और बाकी अगर आप तुम, अ, सब्जेक्ट्स के सिलेबस चाहते हो तो जरूर बताना मुझे कमेंट सेक्शन पे। और ये पूरे साल में एक छोटी सी बात चलेगी, यस, जब भी आपको ल-, कुछ अच्छा लगे कमेंट जरूर करना, gyaani keeda family rocks. तो इस तरीके से हमने सिलेबस को डिस्कस किया। Thank you so much for giving your time. अब मिलते हैं आपसे, अ, नेक्स्ट लेक्चर पे कुछ और के साथ, तब तक के लिए हरे कृष्णा।